नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। दोस्तों, अगर हम इस हथेली पे एक नज़र डालते हैं तो आप ये देख ही रहे होंगे कि इस हथेली की जो आभा है ना, बहुत सुंदर आभा लिए हुए ये हथेली है। इस हथेली की आभा बता रही है कि इनका जो व्यक्तित्व होगा, इनकी जो पर्सनालिटी होगी, बहुत ही सुंदर व्यक्तित्व के धनी हैं ये, बहुत ही अच्छी इनकी पर्सनालिटी है। और दूसरी चीज़, सबसे बड़ी चीज़ अगर हम इस हथेली में देखते हैं, अभी आगे भी बताऊंगा आप लोगों को, इस हथेली में ऐसे निशान हैं, ऐसे चिन्ह हैं कि जिस किसी भी हथेली में होते हैं तो ऐसे लोग अपने जीवन में ज़रूर सफल होते हैं। आप किसी भी हालत में अपने को इम्प्रूव किस तरह से किया जाए और उस और ज़्यादा फोकस आपका रहता है और रहेगा भी। कितना भी नेगेटिव आपके जीवन में हो जाए, आप उस नेगेटिविटी को हटाकर पॉजिटिव कर बिल्कुल आगे बढ़ जाएंगे और बढ़ते भी हैं। चलो अगर अब हम जो है इस हाथ का एनालिसिस करते हैं। देखिए, हाथ की जो रंगत है वो मैंने पहले भी बताया, बहुत सुंदर रंगत लिए हुई आपकी हथेली है। पर वर्तमान में देखोगे आप, अगर पूरी हथेली को देखें तो कहीं ना कहीं हर जगह रेखाओं का आपको जालनुमा दिखाई दे रहा है। तो ये वर्तमान में कहीं ना कहीं थोड़ा संघर्ष को बता रहा है कि वर्तमान समय में थोड़ा चिंता की स्थिति भी है, मानसिक चिंता भी है आपको, और थोड़ा संघर्ष भी चल रहा है। धन के मामले में अगर देखा जाए, धन तो बहुत सुंदर आपके भाग्य में है, हमेशा रहेगा, आ भी रहा है, मगर हथेली में टिकना थोड़ा सा मुश्किल होता जा रहा है क्योंकि खर्चे बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। अगर हम आपके ग्रहों की ओर चलें तो ये हमारा अंगूठा है और इसके नीचे के इस भाग को हम शुक्र पर्वत कहते हैं, शुक्र ग्रह इसको कहते हैं। इसके बारे में दोस्तों आप लोग सभी जानते हैं, कला, सौंदर्य, सुंदरता, इन्हीं सभी चीज़ों के लिए और सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका सुंदर वो पुष्ट होना अत्यंत आवश्यक है। जैसे इनकी हथेली में ये बहुत ज़्यादा पुष्ट और बहुत सुंदर भी दिख रहा है। शुक्र पर्वत देखोगे बहुत सुंदर दिख रहा है, उभार लिए हुए भी है, तो ये जातक बहुत तेजस्वी होंगे। आपका चेहरा भी बहुत सुंदर होगा। सुंदरता, आकर्षण आपके अंदर विद्यमान होगा। और देखिए दोस्तों, ऐसे लोग हर परिस्थिति को हंसते हंसते झेल सकते हैं। अगर हम अंगूठे को देखा जाए तो अंगूठा भी बहुत सुंदर अवस्था में है और पहला जो पौर है इनका बहुत ही सुंदर है, यहाँ नुकीला भी है और यहाँ से चौड़ा भी है। तो इच्छा शक्ति बहुत अच्छी होगी जीवन में कुछ करने की, कि हम अपने जीवन काल में कुछ ऐसा काम करें जिससे जो है हमारा नाम और यश हो, जीवन में एक पहचान हो, कुछ ललक है जीवन में। और आप देखो एक यव का आकार भी इसमें कंप्लीट बनता नजर आ रहा है। देखिए दोस्तों, इंसान के हाथ में जो छोटा सा छोटा चिन्ह होता है ना, वो कहीं ना कहीं अपने आप में एक बहुत बड़ा इतिहास अपने अंदर संभाल के रखता है, एक बड़ा रहस्य भी इसका रहता है। इनकी मैंने दूसरा हाथ भी देखा, बाएं हाथ, उसमें भी इसी तरह यव का एक चिन्ह है और इस अंगूठे में भी आप देखोगे यव का एक चिन्ह, एक आकृति बनी हुई है। तो आप में भावुकता भी होगी, भावुक किस्म के आदमी भी होंगे। और दूसरी चीज़ अगर देखते हैं हम, एक ये इनकी जीवन रेखा है, बहुत सुंदर स्थिति में है, बहुत सुंदर स्थिति में। और जीवन रेखा में देखोगे थोड़ा थोड़ा ये <clears throat> एक प्रगति वाले चिन्ह इनकी हथेली में बन रहे हैं। तो जीवन में निरंतर प्रगति रहेगी, उन्नति ये करते रहेंगे। और जीवन रेखा के साथ साथ आपको दिखाई दे रही होगी एक मंगल रेखा, ये बहुत लकी मानी जाती है। जीवन रेखा की सहयोगी रेखा भी इसको कहते हैं, बहुत अच्छी ये मानी जाती है ये रेखा। ये रेखा दोस्तों धन भी देती है, धन देती है ये रेखा, इसलिए इसको धन रेखा भी कहते हैं। ये रेखा मंगल पे होने के कारण जमीन जायदाद से भी धन देती है, नाव या बोट, इन सब चीज़ों से बड़ा लाभ मिलता है। ऐसे लोगों को लकड़ी से बहुत ज़्यादा बड़ा लाभ मिलता है, कागज का उद्योग होता है तो बड़ा लाभ मिलता है। यदि इनकी जो ये भाग्य रेखा है ये संपूर्ण अवस्था में जो है शनि पर्वत पे पहुंच जाती है, साफ सुथरी, कोई रेखाएं इसको काटे नहीं। अभी तो काट रही हैं, आप देख रहे होंगे बहुत सारी रेखाएं काट रही हैं, पर इसको काटे नहीं और यहाँ तक बढ़ जाए और एक ब्रांच इसकी सूर्य की ओर चली जाए, इस तरफ, इस सूर्य की ओर चली जाए।
तो ऐसा व्यक्ति अरबों की संपत्ति अर्जित करता है। ऐसे लोग 28वें वर्ष, 36वें वर्ष एवं 42वें वर्ष में विशेष सफलता पाते हैं। इनको मैं बहुत सुंदर उपाय दूंगा, क्योंकि जो ये योग बन रहे हैं ये इनके बन तो रहे हैं पर पूरे नहीं बन पा रहे हैं। वैसे बहुत अच्छी लाइन है इनकी, तो कुछ ना कुछ लाभ ये बहुत अच्छी मात्रा में इनको देगी और निश्चित तौर से जो है जीवन में बहुत प्रगति है इनकी। अगर आप देखें तो जो इनका निम्न मंगल है, निम्न मंगल भी बहुत सुंदर है। शारीरिक ऊर्जा बहुत अच्छी इनके जीवन में रहेगी, स्फूर्ति भी रहेगी। छोटी छोटी कुछ लाइनें हैं जो मानसिक परेशानी वर्तमान में दे रहे हैं, कुछ मानसिक परेशानी भी है, चिंता भी ज़्यादा कर रहे हैं, सोच भी ज़्यादा रहे हैं और थोड़ा सा जो निर्णय लेने की क्षमता है उस पर भी असर पड़ रहा है, एकदम से कोई निर्णय नहीं ले पा रहे हैं। अगर इनका हम बृहस्पति देखते हैं तो बहुत सुंदर जो है बृहस्पति इनका है। ये देखो, ये तर्जनी उंगली है, बहुत लंबी है ये, तो लीडरशिप के गुण इनके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में होंगे। और साथ साथ में देखोगे कि इसके नीचे का जो ये भाग है सुंदर भी है और बहुत पुष्ट अवस्था में भी है, विकसित दिखाई पड़ रहा है, उभरा हुआ दिख रहा है। जातक बहुत श्रेष्ठ होंगे, स्वयं उन्नति करेंगे और जो इनके संसर्ग में आएगा उसे भी ये उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी होंगे, विद्वान होंगे, न्याय करने वाले होंगे, अपनी बातों का ये निर्वहन करने वाले और परोपकारी होंगे। अगर देखा जाए दोस्तों तो धार्मिक भावनाएं भी कहीं ना कहीं इनके अंदर बड़ी मात्रा में देखने को मिलेगी। आप देख रहे होंगे ये गुरु पर्वत पर एक से दो, एक दो रेखाएं इस तरह से भी चल रही हैं, विद्यमान हैं, तो जो जातक के जीवन में उच्च पद की प्राप्ति के योग बना रही हैं, ये रेखाएं बहुत प्रोग्रेस वाली होती है। दूसरे आप बृहस्पति पे देखोगे इस तरह से क्लियर एक वर्ग का निशान बना हुआ, बहुत क्लियर है। आप देखोगे तो ये कुशल प्रशासक होंगे, ऐसे गुण हैं इनके अंदर। और ऐसे जो लोग होते हैं साधारण घराने में जन्म लेकर भी अत्यंत उच्च पद तक पहुंचते हैं और हर जगह बहुत सम्मान पाते हैं। अगर हम थोड़ा उंगलियों का हिसाब किताब देखते हैं तो इनकी उंगलियों के बीच गैप बहुत अच्छी दिखाई दे रहे हैं।
तो खर्चीला स्वभाव ज़्यादा होगा। वर्तमान में पैसा तो बहुत अच्छा आ रहा है, पर हथेली में टिक नहीं पा रहा है, थोड़ा बरकत की कमी दिखाई दे रही है। और इस रेखा, इस मिडिल फिंगर को देखते हैं तो बहुत लंबवत खड़ी है, तो बुद्धिमत्ता से, विवेकी से काम लेने वाले हैं, मगर थोड़ा यहाँ पे इस तरफ ढला हुआ है, तो जो भी ये काम करते होंगे बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद ही इनका काम सफल होता होगा। अगर इनका शनि का माउंट देखें तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जो है नीचे दबा हुआ है। भाग्य स्थान भी है, ये नौकरी का स्थान भी है। कहीं ना कहीं व्यवसाय में, नौकरी में थोड़ा सा अड़चन की स्थिति है, और अगर अड़चन नहीं है तो पैसों का बचाव बहुत कम हो रहा है। <coughs> सॉरी, पैसे जो है कम मात्रा में बचा पा रहे हैं। काफ़ी सारी रेखाएं हैं तो भाग्यवाद की ओर जो है ये ले जाती है। अगर स्पष्ट रेखाएं हों जैसे ये है तो गुरु के गुण आ रहे हैं तो उच्च पद की प्राप्ति होगी। ये भाग्य स्थान में लक्ष्मी की प्राप्ति बता रही है, ये सूर्य की ओर जारी है तो कहीं ना कहीं जो है फेमसता के गुण भी ला रहे हैं। नाम और काम जो है दोनों के गुण इनमें आ रहे हैं। अगर इनका जो है सूर्य की उंगली देखें तो सूर्य की उंगली जो है शनि की ओर मुड़ती जा रही है, तो कहीं ना कहीं नाम पाने की बहुत इच्छा होगी, बहुत प्रबल इच्छा होगी और हिम्मती स्वभाव बहुत अच्छा होगा। यहाँ पे थोड़ा फूला हुआ है, थोड़ा गंभीर विचारधारा की भी होगी, बहुत गंभीरता से सोचते हैं। सूर्य को देखें तो सूर्य इनका फैलाव की स्थिति में बहुत अच्छा है, पर कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत ज़्यादा जो है ये डाउन स्थिति में है, कमज़ोर स्थिति में है। तो वर्तमान में चाहे कितनी ही मेहनत कर लें, कितनी ही कठिन परिश्रम कर लें, उसका पूरा श्रेय इनको नहीं मिल पा रहा है, उसका जो क्रेडिट मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है। और धन के मामले में भी जितना धन इनको सेविंग करना चाहिए वो सेव नहीं हो पा रहा है। संघर्ष इनके जीवन में आ गया है। और दूसरी अगर हम बात करें, चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, जब तक आपका सूर्य पुष्ट नहीं होता है तब तक उस चीज़ का विस्तार नहीं हो पाता है। चाहे उस सूर्य पे कितने भी अच्छे चिन्ह हो, चाहे आपके और ग्रह कितने भी अच्छे हों, मगर जब तक ये सूर्य जो है पुष्ट अवस्था में, सुंदर अवस्था में नहीं आ जाता है, तब तक आपके अंदर बहुत सारी क्वालिटी होते हुए भी वो उस रूप में जो है विस्तार नहीं उसका हो पाता है, उभर कर चीज़ें नहीं आ पाती हैं। और कोई भी आपके जीवन में छोटा काम हो, बड़ा काम हो, बड़ी मुश्किल से वो हो पाता है, या जब फाइनल में चले जाता है तब वो बिगड़ जाता है, या फ्रीज हो जाता है, या बहुत मेहनत के बाद जो है वो काम हो पाता है। आप देखोगे सनलाइन बहुत सुंदर है, गद्दी दिलाने वाली रेखा है। एक रेखा मस्तिष्क रेखा से इधर मानी बिजनेस की ओर भी ले जा रही है कि बिजनेस में यश की प्राप्ति होगी, पर कहीं ना कहीं एक कट का सा भी माहौल बन रखा है। तो आप देखोगे कि ऐसे कट वाला जिस जो भी माहौल बनता है, या तो पिता के साथ वैचारिक मतभेदता रहती है, या जो काम रहता है उस काम में विस्तार नहीं हो पाता है। इनको मैं बहुत सुंदर उपाय दूंगा, अगर उन उपायों को ये विधिपूर्वक अनुशासित ढंग से करेंगे तो निश्चित तौर से इनकी जीवन में परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा। अगर हम इनके बुद्ध की ओर देखें तो बुद्ध का जो पर्वत है ठीक ठाक है, बहुत सुंदर है। इनका जो व्यक्तित्व होगा वो बहुत सुंदर व्यक्तित्व होगा और कम्युनिकेशन स्किल्स देखें वो भी बहुत अच्छा होगा। इनका जो काम होगा, जो बिजनेस होगा, वो भी कहीं ना कहीं इंटरनेशनल स्तर तक पहुंचने की उसकी उम्मीद है। योजनाबद्ध तरीके से काम करने वाले व्यक्ति हैं। हाँ, थोड़ा मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में थोड़ा कमी देखने को मिल रही है, पर अपने बिजनेस के क्षेत्र में ये बहुत चालाकी किस्म के आदमी हो सकते हैं और अपना बिजनेस को चलाने के लिए काफ़ी जो है ये मेहनती है, बहुत मेहनत ये करेंगे। थोड़ा सा अगर देखें तो जो बिजनेस है इनका उसके हिसाब से थोड़ा मध्यम अवस्था में जो है अपने को बुद्ध बता रहा है। वैसे पर्सनालिटी के मामले में, में और अगर आप बात करें वाणी के मामले में, योजनाओं के मामले में, बहुत सुंदर और तीव्र मस्तिष्क के साथ काम करने वाले ये व्यक्ति हैं। बहुत सुंदर इनका जो है बुद्ध है। अगर मंगल की बात करें, ऊपरी मंगल की, बहुत सुंदर पुष्ट अवस्था में और बहुत सुंदर अवस्था में जो है ये मंगल है। दृढ़ निश्चयी होंगे, साहसी होंगे, जीवन में कैसी भी परिस्थिति आ जाए उस परिस्थिति से निपटने की क्षमता इनके अंदर है। मन हमेशा मजबूत रहेगा। और ऐसे लोग इस तरह से आ जाए तो या तो सेना में, पुलिस में, मिलिट्री में ऐसे लोग जाते हैं या खेलों में जाते हैं। अगर वहाँ ना जाएं तो ये लोग निडर और साहसी होते हैं, इनका मन हमेशा मजबूत रहता है। बहुत सुंदर हथेली है इनकी। अगर मैं देखूं एक पूरा पिक्चर में तो नहीं आ रहा, अगर ये लाइन इस तरह से सूर्य की ओर जा रही है जब ये पूर्ण अवस्था में आ जाएगी, अगला वर्षफल जब लग जाएगा तो ये यकीन मानिए अचानक धन की ये प्राप्ति करेगी। अगर ये बड़ी लाइनें जो होती हैं दो साल में जो है अपना प्रभाव दिखाती हैं, दो साल में पुष्ट होती हैं। अगर ये रेखा इस तरह से जारी है तो दो साल के बाद इनका जो भाग्य होगा वो बिल्कुल ही अलग होगा, चाहे धन के मामले में हो, प्रतिष्ठा के मामले में हो, या नाम के मामले में हो, या काम के मामले में हो। ये लिख के मैं दे सकता हूँ इनको। अगर इनका हम चंद्र पर्वत को देखें, ठीक ठाक है चंद्र पर्वत, मन के बहुत सुंदर होंगे, अच्छी सोच रखते होंगे और व्यक्ति जो है चेहरे से भी बहुत सुंदर होता है। रेखाओं की अगर बात करते हैं तो इनकी मस्तिष्क रेखा इस तरह से चंद्र की ओर आ रही है। तो जीवन में साहित्य के प्रति, संगीत के प्रति, कला के प्रति या आर्ट के प्रति गहरा लगाव होगा। अगर ये चीज़ इनके अंदर नहीं होगी तो ये व्यक्ति हमेशा चिंतातुर रहने वाला व्यक्ति होगा, मगर ऐसा नहीं दिखा रहा है। यात्रा को भी बता रहा, अच्छी यात्राएं इनके जीवन काल में है, यात्राओं का इनको जरूर लाभ मिलेगा। हृदय रेखा की बात करें तो हृदय रेखा भी बहुत सुंदर है, इसमें गुरु के भी गुण आ रहे हैं, तो ये दृढ़ निश्चयी और आदर्शवादी व्यक्तित्व के मालिक होंगे। रिश्तों के प्रति हमेशा सजग रहने वाले, रिश्तों को निभाने वाले ये व्यक्ति हैं और बहुत सुंदर हृदय वाले ये व्यक्ति हैं। बहुत सुंदर है इनका जीवन। बीच बीच में कहीं कहीं योग की स्थिति लग सी रही है, तो फिफ्टी प्लस के बाद थोड़ा ना कहीं ना कहीं जो है सांस की प्रॉब्लम या हृदय रोग की प्रॉब्लम हो सकती है, उस और इनको थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। वैसे उसकी उम्मीद तो नहीं है, क्योंकि जो भी इनके हथेली में जो ये जालनुमा रेखाओं का बना हुआ है, इसका मैं उपाय दूंगा, ये संघर्ष के कारण है और उन उपायों से ये ज़रूर ठीक हो जाएगा। और ये कम से कम ठीक होने में एक साल का वक्त लगाता है। इनको धैर्यपूर्वक उपाय करने चाहिए और धैर्य रखना चाहिए। जो भी काम अभी नहीं बन पा रहा, एक साल के बाद बहुत सुंदर जो है इनके योग बन रहे हैं। भाग्य रेखा की अगर बात करें, चंद्र क्षेत्र से बहुत सुंदर इनकी भाग्य रेखा जारी है, मस्तिष्क रेखा तक जा रही है। जीवन में निरंतर प्रगति के योग हैं और वाहन का सुख इनके जीवन में जरूर है। अगर हम बात करें, एक भाग्य रेखा यहाँ से भी जा रही है जो शनि की ओर ही जा रही है। ये भाग्य रेखा भी निरंतर उन्नति की ओर इशारा कर रही है। अभी कुछ रेखाएं भाग्य रेखा को काट रही हैं, तो कहीं ना कहीं जीवन में पैसा तो आता है मगर खर्चे ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर एक हम और बात करें तो यहाँ पे जो है इस तरह से जो है त्रिभुजनुमा बन रहा है।
तो कहीं ना कहीं सूर्य के उदय होने से राजनीति में या किसी ऐसे सामाजिक क्षेत्र में प्रतिष्ठा मिल सकती है और धन के योग भी बहुत अच्छे बन सकते हैं, जिससे जो है इनका नाम और इनका ब्रांड एक बने। सबसे सुंदर रेखा अगर देखी जाए, अभी तक की सबसे सुंदर रेखा ये इनकी भाग्य रेखा है और ये इनका जो है मणिबंध है। इस मणिबंध से एक रेखा निकल के भाग्य रेखा से युक्ति बना रही है, स्पर्श कर रही है। ऐसी अवस्था में आपने अपने जीवन भर में जो भी गलतियां की होंगी, अब उन गलतियों को सुधारने में आप पूरा जोर लगा देंगे एवं उन गलतियों को सुधारने के लिए आपके पास विलक्षण क्षमता विद्यमान है और क्षमता आएगी भी। और साथ ही साथ मैं बता दूं, आप में परिश्रम करने की अच्छी खासी प्रवृत्ति पाई जा रही है और विद्यमान है। आप लोग जीवन में सफल जरूर होते हैं। आपको विशेष मैं कह रहा हूँ, किसी भी हालत में अपने को इम्प्रूव किस तरह से किया जाए उस और ज़्यादा आपका फोकस रहेगा। कितना भी नेगेटिविटी आपके जीवन में हो जाए, आप उस नेगेटिविटी को हटाकर पॉजिटिव कर बिल्कुल आगे बढ़ जाएंगे और बढ़ते भी रहेंगे। ये जो संघर्ष चल रहा है केवल और केवल साल भर तक का है। उसके बाद आपके जीवन में जो भी मैंने बताया है, एक तो हथेली की आभा जो पर्सनालिटी बता रही है और आपको भाग्यवान बना रही है। दूसरा मंगल रेखा जो एक धन रेखा भी बहुत सुंदर है। तीसरा आपका जीवन रेखा जो हमेशा प्रगति की ओर इशारा कर रही है जीवन में। तीसरा थोड़ा ये आपको भावुकता ला रही है और आपकी इच्छा शक्ति। चौथी बात मैंने बताई, आपका बृहस्पति जो मान प्रतिष्ठा बनाए हुई है, उच्च पद की प्राप्ति करवा रही है, कुशल प्रशासक के गुण आप में दे रही है। तीसरा अगर जो चीज़ मैंने बताई है, भाग्य रेखाएं बताई हैं, बहुत सुंदर है और यात्रा का भी आपको अपने जीवन में लाभ मिलेगा। कुछ अच्छी चीज़ें बहुत अच्छी हैं। सबसे अच्छी चीज़ मैंने आपको बताई, मणिबंध से निकली हुई ये रेखा, यही एक रेखा ऐसी है जो बहुत पावरफुल आपके हथेली में है। आप निश्चिंत रहें, आपका जीवन बहुत कुछ आगे बढ़ेगा। इसके बाद भी अगर कुछ सवाल आपके रह जाते हैं, आपसे निवेदन करूंगा व्हाट्सएप पे लिखें, मैं उनका उत्तर दे दूंगा। और आपको जो है इन जो उपाय हैं वो सेंड कर रहा हूँ। निश्चित तौर पे आप करिएगा, बहुत कुछ फ़ायदा आपको होगा। तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।